Lohardaga जिले में सड़क दुर्घटना में मृत हवलदार मरियानुस किंडो को पुलिस लाइन में श्रद्धांजलि दी गई। मृतक जवान LOHARDAGA उपायुक्त डॉक्टर वाघमारे प्रसाद कृष्ण के अंगरक्षक के रूप में कार्यरत था। वह अपने पीछे दो बच्चों और पत्नी को छोड़ गया। LOHARDAGA डीसी वाघमारे प्रसाद कृष्ण और एसपी ने परिवार वालों को सहायता राशि प्रदान की और जल्द ही प्रक्रिया पूरी कर मुआवजा राशि और अनुकंपा में नौकरी की प्रक्रिया पूरा करने का आश्वासन दिया। वहीं पुलिस लाइन में जवान को नम आंखों से श्रद्धांजलि दी गई। साथ ही जिला समाहरणालय परिसर में उनकी आत्मा की शांति के लिए दो मिनट का मौन रखा गया। वहीं सोमवार को कार्यालय का कामकाज बंद कर दिया गया। बताते चलें कि सोमवार की अहले सुबह पावरगंज चौक के समीप ट्रैक्टर से बचने के बाद वह बस की चपेट में आ गया था, जिससे मौके पर ही उसकी मौत हो गई। सदर थाना पुलिस ने स्कूल बस को जब्त कर लिया है, साथ ही आगे की कार्रवाई में जुट गई है। News Wing के लिए LOHARDAGA से प्रीतम की रिपोर्ट।